अजमेर के हरियोम कॉलोनी विकास समीती चंद्रवदाई नगर की और से संगीत में भागवत कता का आयोजन किया गया है भागवत कता की शुरुवाद 12 जन्वरे से की गई जिसमें अलग-अलग कताओं का मंचन कता वाचन द्वारा किया गया इस संगीत में भागवत कथा में हरियों कॉलोनी साहित अलग-अलग स्थानों से श्रधालू पहुचे और भागवत कथा का आनन लिया इस मोखी पर कथा वाचन शी देवजी पावन महाराज ने कथा का मंचन किया और उनके संगीत में लोगों ने नास से जूंगते वे बागवत कथा सुने बिश्न तेरे मिले कहा नजजज बहाराई वाण आए बिश्न तेरे मिले कहा जजज बहाराई पर आननी एक विखास समीति चंदवर्दाहि नगर जो कि एक रिजिस्टर संदका है साप्ता एक संगीत में बागवत कता का एजन्टिया गया है जो रविवार 12 वरी से प्रारम हुआ है बरतपुर कामा श्रीराम स्थम मंडल के महराज पवन जी के द्वारा ये कता की जा रही है इस कता में प्रती दिन सैकड़ों की संक्या में महिला पुरुष भाग लेकर के और इस संगीत में बागवत कता का आनंद ले रहे हैं हमारा उद्दिश्य था जीसे प्राचीन समय में जो भी कोई अपना अवास बनाता था रहन बनाता था गंगा नधी के और जल के किनारे जाकर बनाते था तो हमारा ये प्रयास है हमारी समिस्थ intimid के द Kings किया गया जो तारकम के संहुजख है सागर मिना, उनका यह प्रयास था कि गंगा गर बैटे लोगों को मिलनी चाहिए, यह जो बुजुर्ग हैं, यह के लोग हैं, जो भागवत कता में दूर जाने में असमर्त हैं, असाय हैं, उनके लिए यहां पर यह आयोजन किया गया, वैस विदा जनक तरीके से यहां के उद्देश यही रहा है कि दार्मिक बहुदार में जागरत की जाए, दिन भर आवा का मन, और कल्यूग में जो है, माराज ने यह बताया कता में कि कल्यूग में मानों का जीवन संक्षिप्त होता है, एवरेज आयू 50-60-70 होती है, सत्यूग में जो आयू होती थी, वर्ष हुआ करती थी, तो उस तरह मुक्ती का मार्ग भी आसान होता था, कल्यूग में जो मुक्ती का मार्ग है, भगवान का नाम सिवरन करने से ही मुक्ती मिल सकती है, यह इस कथा का सार है, और भगवान का जो कथा के जो व्यास हैं, उन्होंने यह बताया, कि चलते, प्रमात्मा का स्रवन करो घर परिवार में रहो इस लिप्त मतों माया मों में तो यह जीवन सफल हो जाए